So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूं उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो वीडियो की शुरुआत करेंगे एचएएल के साथ। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की अगर हम बात करें तो स्टॉक ने चार हज़ार नौ सौ आठ रुपये के लेवल पे हमें क्लोजिंग दी। रिटर्न्स की बात की जाए तो 77.95 रुपीज़ के अराउंड तक के बेहतरीन रिटर्न स्टॉक ने कल, अ, यहाँ पर लास्ट ट्रेडिंग सीजन दिए हैं। और पिछले पाँच दिनों में कई सारे अपसाइड, अपसाइड डाउन मोमेंटम रहे और एक महीने में भी आप देखो काफ़ी बड़ी गिरावट नज़र आती है। पर इसके चलते अगर आप देखोगे तो आगे अच्छे रिटर्न्स मिल सकते हैं। यहाँ पर कुछ फर्म्स की ओर से अच्छे टारगेट्स दिए जा रहे हैं, प्लस यहाँ पर बड़ी न्यूज़ भी आ रही है, तो उन सब चीज़ों को हम आगे डिस्कस करेंगे। तो एचएएल में अगर देखें पहले न्यूज़ को हम देख लेते हैं। न्यूज़ क्या है तो Indian military commits to procure 400, uh, plus medium class helicopter from HAL. तो एचएएल से अगर देखें 400 प्लस हेलीकॉप्टर इंडियन मिलिट्री खरीद सकता है, तो ये बड़ी चीज़ है। HAL chairman C B Anantha Krishnan revealed that after a thorough discussion with the Indian Army, Indian Navy and Indian Air Force, the combined requ-, uh, requirement, uh, for the IMRH जो मीडियम हेलीकॉप्टर है स्टैंड एट 419, uh, यूनिट्स, यानी 419 यूनिट्स जो है ये यहाँ पर खरीद सकता है। This new 12 to 13 ton class medium weight helicopter is set to replace the ageing M Y seventeen series helicopter. तो यहाँ पर अगर देखिए अभी करंटली जो सर्विस दे रहा है, जो हेलीकॉप्टर अभी यूज़ किए जा रहा है उसका नाम है एजिंग एम वाई सेवनटीन सीरीज। तो अभी अगर देखिए ये रिप्लेस होने वाला है twenty to thirteen ton class medium weight helicopter जो अभी बनाए जाएंगे उनमें। तो एक बड़ी चीज़ है इसका। अगर देखें I M R H units इन्हें कहा जाएगा, चार सौ उन्नीस I M R H units रहेंगी। तो sixty six are designed, designed at desk borne multi role, multi role helicopter D B M R H इन्हें कहा जाएगा। uh, ये इंडियन नेवी के लिए बनाए जाएंगे। This maritime helicopter will features a higher all of, uh, weight and customize, uh, configuration to meet the specific operation, uh, demand naval, uh, naval mission. तो यहाँ पर अगर देखिए इसमें से 353 I M R H जो रहेंगे यूनिट जो है वो इंडियन एयरफोर्स को भी अलॉट किए जाएंगे और एम वाई सेवेंटीन सीरीज़ जो है उससे रिप्लेस रिप्लेस होने वाले हैं। तो यहाँ पर अगर देखें एच एल बड़े लेवल पे यहाँ पर हेलीकॉप्टर्स बनाने वाला है, 400 प्लस हेलीकॉप्टर्स बनाएगा, जो काफ़ी बड़ी चीज़ यहाँ पर नज़र आती है और इसका एक तगड़ा पॉजिटिव इम्पैक्ट जो है स्टॉक के ऊपर पड़ने वाला है आने वाले ट्रेडिंग सीजन्स में। तो यहाँ पर अगर देखिए कुछ बड़े फर्म्स की ओर से कुछ अच्छे टारगेट्स भी दिए जा रहे हैं एच एल को लेकर। तो यहाँ पर अगर देखिए आफ्टर बजट कुछ न्यूज़ यहाँ पर आ रही है तो टारगेट्स को हम डिस्कस कर लेते हैं। तो डिफेंस स्टॉक्स में अगर देखें आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ का क्या मानना है, यहाँ पर इन स्टॉक्स को क्या फ़ायदा हो सकता है बजट से, तो यहाँ पर इनकी ओर से कहा गया है। तो बजट में कुछ पॉइंट्स इन्होंने निकाले हैं, कुछ की पॉइंट्स है, जैसे रिकॉर्ड कैपिटल बजट जो है इसका 1.72 ट्रिलियन का है। Allocation for aircraft and aero engines has seen a massive increase 67%, ये बड़ा ही ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। आ, यहाँ पर अगर देखें revised estimated for naval fleet, जो नवल फ्लीट के लिए यहाँ पर अगर देखें 2024 के कंपैरिजन में कोई भी अनचेंज यहाँ पर रहा है, कोई भी चेंजेस यहाँ पर नहीं रहे। Allocation for DRDO has remained broadly stable. Allocation for project air force, तो एयरफोर्स पर काफ़ी हद तक फोकस यहाँ पर किया जा रहा है। तो इनका एक क्या, क्या बेनिफिट रहेगा, तो यहाँ पर आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ का मानना है कि एफ वाई ट्वेंटी फाइव में जो इनके टारगेट्स है वो काफ़ी बड़े हो सकते हैं। इसमें अगर देखें हम एच एल के टारगेट्स को डिस्कस करें तो Hindustan Aeronautics has target price जो है इनका उन्होंने 5170 का यहाँ पर दिया है और उन्होंने रिकमेंड किया है कि आप इस पर्टिकुलर शेयर को ऐड कर सकते हो आने वाले टाइम के लिए भी। उन्होंने यहाँ पर अगर देखिए ऐड करने का रिकमेंडेशन दिया है, जो एक बड़ी बात है। तो बिल्कुल एच एल में अगर देखें मल्टीपल पॉजिटिव न्यूज़ से स्टॉक में आगे एक बढ़त देखने को मिल सकती है। बट एक चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है कि स्टॉक में जब भी करेक्शन आएगा तो एक तगड़ी बाइंग आ सकती है। इस पॉइंट के ऊपर आपको फोकस करना चाहिए। और नेक्स्ट स्टॉक जो है हमारा उसका नाम है B L. Bharat electronics limited की बात करें, इसमें भी आईसीआईसीआई की ओर से अगर देखें आईसीआई सिक्योरिटीज़ की ओर से ऐड करने का रिकमेंडेशन है। बी एल में अगर देखें उनका टारगेट 300 का है। 300 के अराउंड अगर ये शेयर आता है तो ऐड करने के लिए रिकमेंडेशन यहाँ पर इनकी ओर से दिया जा रहा है। और वही अगर देखें तो बिल्कुल तीन सौ रुपये के प्राइस से स्टॉक ने काफ़ी हद तक रैली बताई भी। लास्ट ट्रेडिंग सीजन स्टॉक तीन सौ दस रुपये पैंतालीस पैसे के अराउंड तक की क्लोजिंग देता हुआ यहाँ पर नजर आया। नौ रुपये के अराउंड राउंड अगर आप देखते हो तो स्टॉक में काफ़ी अच्छी बढ़त रही 2.99% के हिसाब से। पाँच दिनों की बात करें तो स्टॉक में यहाँ पर हमें बढ़त भी नजर आई, गिरावट भी हमें देखने को मिली, फिर अगेन बढ़त आई। तो यहाँ पर बजट में अगर देखिए तीन सौ अट्ठासी रुपये, दो सौ अट्ठासी तक आ गया था।
बट उसके बाद खास चीज़ ये नज़र आती है कि स्टॉक में एक बढ़त भी हमें देखने को मिली। दो सौ अट्ठासी के लेवल से रिकवर करता गया, बाईस रुपये तक के स्टॉक में रिकवरी भी हमें नज़र आ गई है। यहाँ पर एक बड़ी न्यूज़ है रशिया के साथ, अगर देखें एक बड़ी डील के यहाँ पर अगर देखें एक न्यूज़ सामने आ रही है। बी ई एल साइन यहाँ पर अगर देखें tripartite M O U for indigenous ammunition production with Russian company. तो रशियन कंपनी के साथ अगर देखें एक बड़ा यहाँ पर अगर देखें प्रोडक्शन करने वाला है एम्यूनिशन का। Bharat electronic today look significant, बिल्कुल लास्ट ट्रेडिंग सीजन काफ़ी अच्छा रहा है शेयर बड़ा भी। और वही अगर देखें सेल्फ रिलायंस की सेल्फ रिलायंस होने की ओर ये वन स्टेप आगे बढ़ा रहे हैं इन एम्यूनेशन प्रोडक्शन, एम्यूनेशन प्रोडक्शन की अगर बात करें तो इन्होंने अगर देखें tripartite memorandum for understanding sign किया है रोसो बोरो रोसो बोरोन एक्सपोर्ट रोसोबोरोन एक्सपोर्ट से यहाँ पर अगर देखें डील हुई है Russia and M S K business solution P V T limited से, रशिया की ये कंपनी है। Collaboration aim to license the production and supply indigenised thirty M M ammunition. बिल्कुल यहाँ पर अगर देखिए एक बड़े लेवल पे यहाँ पर अगर देखा जाए सप्लाई होने वाला है फोर्टी एम एम एम्यूनेशन का, जो V O G E V O G twenty five इसका नाम है, फिर थर्टी एम एम ग्रेनेड्स का यहाँ पर अगर देखें तो बिल्कुल एक बड़े लेवल पे प्रोडक्शन करने वाले हैं, एक स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप इनकी हुई है। तो यहाँ पर ये जो पार्टनरशिप है इसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट जो है इस पर्टिकुलर शेयर के ऊपर आ सकता है, इस पर्टिकुलर स्टॉक में रहेगा। और आने वाले टाइम में अगर आप देखोगे तो एक अच्छी बढ़त भी देखने को यहाँ पर आप बी ई एल में अगर देखें हमें देखने को मिलने वाली है। तो बिल्कुल आप स्टॉक के ऊपर पॉजिटिव रह सकते हो। और वही अगर हम देखें इसके लेवल्स को भी कहीं ना कहीं यहाँ पर हम समझने की कोशिश करें तो पहले हम बी एल के लेवल्स को देखें तो बिल्कुल ऊपर की ओर स्टॉक जाने की, यहाँ पर बिल्कुल ऊपर की ओर स्टॉक जा रहा है। कंटिन्यूसली एक बढ़त देखने को मिली। छब्बीस तारीख से अगर आप देखोगे तो इसने जो ग्रोथ है वो कंटिन्यू रखी। ये चीज़ मैंने पहले भी कही थी कि यहाँ पर अगर देखो तो एक इंपॉर्टेंट लेवल है ये, ये लेवल अगर ब्रेक हो जाते हैं तो एक बढ़त रहेगी। तो यहाँ पर मैंने कहा था कि तीन सौ दो, तीन सौ एक रुपये का ये जो जोन है ये लेवल ब्रेक होता है तो एक अच्छी बढ़त रहेगी। जैसे ही ब्रेक आया बिल्कुल आप देख सकते हो एक अच्छी रैली जो है एक देखने को मिली। और यहाँ से कंसोलिडेशन की बजाय ऊपर की ओर के ही यहाँ पर अगर देखिए लेवल से क्रिएट कर रहा है। तो यहाँ पर लास्ट ट्रेडिंग सीजन तो बिल्कुल अच्छी तेज़ी रही है। अभी ऊपर की ओर अगर देखें तीन सौ तेरह, तीन सौ चौदह रुपये तक जाने की ये स्टॉक जो है कोशिश करेगा। और इसके लेवल्स को हम डिस्कस करेंगे कल वीडियो, कल के वीडियो में। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और टेलीग्राम पे तो हम अपडेट करते ही रहता है, जाकर चेकआउट कर लो। और यहाँ पर आप देख सकते हो स्टॉक में एक असेंडल टाइप ट्रायंगल बना रहा है अपकमिंग ट्रेडिंग सीजन्स के लिए भी। इस पर्टिकुलर असेंडल टाइप ट्रायंगल में अगर देखें ऊपर से रेजिस्टेंस है, डाउन साइड की ओर से एक सपोर्ट है और इस असेंडल टाइप ट्रायंगल का ब्रेकआउट अगर मिलता है तो स्टॉक में एक तेज़ी जो है अपसाइड की ओर की देखने को हमें मिलेगी और भी बेहतरीन रिटर्न्स जो है स्टॉक में हमें आने वाले टाइम में देखने को यहाँ पर मिलेंगे।
एच की बात कर लेते हैं तो एच में अगर आप देखोगे तो जैसे मैंने बताया था एक पॉल एंड फ्लैग टाइप पैटर्न बन रहा है जो काफ़ी अच्छी अच्छे लेवल्स यहाँ पर बन रहा है। पॉल यहाँ पर क्रिएट होता है, फ्लैग बनता है, तो बिल्कुल अपकमिंग ट्रेडिंग सीजन्स के लिए भी पॉजिटिव रह सकते हो। Pole and flag type pattern का अगर ब्रेकआउट मिला तो स्टॉक में यहाँ से अपसाइड की ओर की एक रैली देखने को हमें मिल सकती है। और वही अगर हम देखें तो पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम पर भी तो एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न जो है स्टॉक ने यहाँ पर बनाया था, बिल्कुल आप देख सकते हो एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न स्टॉक ने यहाँ पर बनाया और इस सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न के ब्रेकआउट के बाद स्टॉक में और एक अच्छी ग्रोथ नज़र आ सकती है, पूरे पूरे चांसेस यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। तो यहाँ पर अगर देखिए एच एल में भी लेवल्स पॉजिटिव है, प्लस बी एल में भी लेवल पॉजिटिव है, तो यानी यहाँ से एक बड़े लेवल तक जाने की कोशिश करेंगे आफ्टर करेक्शन। करेक्शन ऑलरेडी हो चुका है, तो अभी बड़ी रैली जो है स्टॉक में हमें देखने को यहाँ पर मिल सकती है, इसके ऊपर आप ध्यान दो। स्प्लिट शेयर को भी डिस्कस कर लेते हैं। बालमेर लेवरी इन्वेस्टमेंट लिमिटेड नौ सौ साठ रुपये का शेयर है, सात रुपये पचपन पैसे तक के अराउंड तक के अगर आप देखोगे स्टॉक में एक बढ़त भी हमें देखने को यहाँ पर मिल जाती है। कंपनी की ओर से अगर आप देखोगे तो टेन एस टू वन का स्प्लिट अनाउंस किया गया है। एक शेयर के एक शेयर जो है दस शेयर में टूटेगा, अगर सौ शेयर्स हो गए तो हज़ार शेयर्स में टूटेंगे। नौ अगस्त दो हज़ार चौबीस से पहले बाय करते हो इसका बेनिफिट आपको मिलेगा। ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें डिस्कस कर लिया। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो इनका एनालिसिस कर लेना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। Thank you.